बारी सटाना है, एक बारी हटाना है। कभी करना है? साइन है सीधा चलो, साइन है सीधा चलो, कॉस है उल्टा चलो। क्या याद करना है? हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल मैथ एक्सप्रेस में। आज के इस वीडियो में हम लोग Basic mathematics के यानी कि class 12th के Basic mathematics के बात करेंगे। बेसिक, Basic mathematics पढ़ना क्यों जरूरी होता है, देखिएगा। अगर सबसे पहले आप बेसिक मैथ मतलब कि Basic mathematics आप नहीं पढ़ते हैं तो सबसे बड़ा आपको यह परेशानी होगा कि जब आप सिलेबस को पढ़ने जाएंगे तब आपको सिलेबस को पढ़ने में क्या हो जाएगा, परेशानी होगा। सिलेबस को पढ़ने में परेशानी क्यों होगा? क्योंकि आपका बेसिक क्लियर नहीं रहेगा तो आप उस सिलेबस को अच्छे तरीका से नहीं पढ़ पाइएगा। कैसे नहीं पढ़ पाइएगा? जब पढ़ने जाइएगा तो आपको समझ से क्या जाएगा, बाहर हो जाएगा, यानी कि दिमाग के ऊपर से क्या हो जाएगा, वह चल जाएगा, तो वह बात आपको समझ में नहीं आएगा। इसीलिए सबसे पहले हम लोग सिलेबस पढ़ने से पहले क्या करते हैं, उसके बेसिक को कंप्लीट कर लेते हैं। यही बेसिक क्या करता है, आगे जाकर हम लोगों को बहुत सारे चीज़ में हेल्प करता है। तो हम लोग क्या करेंगे, आज class 12th के है ना Basic mathematics की आज क्या करेंगे हम लोग बात करेंगे और देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, class 12th में हम लोग क्या करेंगे, Basic of mathematics की बात करेंगे। देखिएगा त्रिकोणमिति हम लोग क्या किए हैं कि, अ, class 12th में हम लोग क्या किए हैं, बेसिक में हम लोग ट्रिगोनोमेट्री स्टार्ट किए। ट्रिगोनोमेट्री क्यों स्टार्ट किए हैं, तो चूंकि आप लोगों ने ट्रिगोनोमेट्री पढ़ा है class टेंथ में भी और क्लास इलेवेंथ में, इसलिए, इसलिए क्या किया हमने, सबसे पहले क्या चालू किया है, ट्रिगोनोमेट्री। चलेगा। तो हम लोग बेसिक, बेसिक पर नहीं जाएंगे, इतना बेसिक पर जाएंगे कि काम चल जाए। तो हम लोग क्या करते हैं, ट्रिगोनोमेट्री पढ़ेंगे। अच्छा बताइएगा, आप लोगों से अगर पूछे कि इसमें से राइट एंगल ट्रायंगल कौन है, मतलब कि इसमें से राइट एंगल कौन है, बताइएगा। राइट एंगल आप लोगों को पता है, ई है कि ई है। बहुत आदमी कहते कहेगा इहो है और इहो है। तो आप लोग समझ लीजिए कि ई राइट एंगल ट्रायंगल नहीं होगा। काहे नहीं होगा, बस समझिएगा, देखिएगा काहे नहीं होगा, चूंकि इसमें 90 डिग्री वाला ऐसा वाला जो होता है ना, ऐसा वाला, मतलब इसको हम लोग क्या कहते हैं, 90 डिग्री का सिंबल इसमें नहीं लगा हुआ है। जब तक इसमें 90 डिग्री का सिंबल ना लगाइएगा तब तक कि मतलब कि इसको क्या कहते हैं, मतलब कि यह स-, समकोण त्रिभुज नहीं होगा। इसमें लगा हुआ है, है ना, 90 डिग्री का कोण का लगा हुआ है सिंबल, इसलिए हम क्या कहेंगे इसको हम लोग, अ, समकोण त्रिभुज कह सकते हैं, यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल कह सकते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, पी कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, एच कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, बी कह-, बी, बी कहते हैं। अब आता है आप लोगों ने class टेंथ में एक फार्मूला को बहुत ही ज़्यादा यूज किया होगा, थी P square plus B square बराबर एच स्क्वायर। ये हो गया, आप लोगों ने कहा फार्मूला देखा है class टेंथ में और क्लास इलेवेंथ में भी क्या किया गया, आपने इसको बहुत सारी चीज़ में यूज किया।
अब आप लोगों ने एक भी फार्मूला अभी जाना होगा कथी कि साइन थीटा बराबर पी एस पी बटे एच, साइन थीटा बराबर पी बटे एच, कॉस थीटा बराबर एच बटे पी, मतलब कि साइन के उल्टा कथी है कॉसेक है, ठीक है। तो साइन थीटा बराबर पी बटा एच, कॉस थीटा बराबर एच बटा पी, और कॉस थीटा बराबर बी बटा एच और सेक थीटा बराबर एच बटा बी, और टेन थीटा बराबर क्या होता है पी बाई बी, और कॉट थीटा बराबर क्या होता है बी बाई पी। तो आप लोगों ने इसको क्या किया है, class 10th में ही देखा है, class 10th में भी पढ़े होंगे, नाइन्थ में भी पढ़े होंगे, या फिर आप इससे पहले भी पढ़े होंगे। अब बात आती है हम इतना हम लोग समझे कभी कि राइट एंगल ट्रायंगल क्या है, है ना। एक फॉर्मूला हम लोग देखे थे कथी P square plus B square बराबर एच स्क्वायर, साइन थीटा बराबर P by H, cosec theta बराबर H by P, cos theta बराबर बी बटा एच और सेक थीटा बराबर एच बटा बी, टेन थीटा बराबर पी बटा बी और कॉट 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 थीटा बराबर पी बी बटा पी। यहाँ तक हम लोग देखा। अब हम लोग कथी करते हैं कि आगे चलते हैं। आगे किसमें आप लोग एक फॉर्मूला और देखे होइएगा कथी साइन थीटा बराबर sine theta into cosec theta बराबर one, sine theta into cosec theta बराबर वन और cos theta into sec theta बराबर वन। आप लोगों ने देखा है class 10th में। अब कौन है tan theta into cot theta बराबर वन, आप लोगों ने कहाँ देखा इसे class 10th में देखा है। और ये जो फॉर्मूला है यह तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप बहुत बार यूज किए होइएगा। कथी टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटे कॉस थीटा, कथी टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटे कॉस थीटा और कॉट थीटा बराबर क्या होता है कॉस थीटा बटे साइन थीटा। आप लोगों ने यहाँ तक ले पढ़ा होगा। चलिए आगे हम लोग चलते हैं। आगे कथी है, आप लोगों ने एक फॉर्मूला का और एकदम जबरदस्त तरीका से क्या क्या किया होगा, आपने यूज किया होगा। कथी sine square theta plus cos square theta बराबर कथी होगा वन होगा, कथी होगा वन होगा। आप लोगों ने ये बात को class 10th से ही जानते आ रहे हैं, नहीं जानते हैं तो जान लीजिए कथी sine square theta plus cos square theta बराबर कथी हो जाएगा वन हो जाएगा। इसी को हम लोग क्या किए हैं, साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है one minus cosec square cos square theta, उसके बाद कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है one minus sine square theta. इसी से फॉर्मूला निकला है कथी कि हम लोग इसको मतलब कि स्क्वायर को उड़ा दिए और इसको क्या किया है रूट के अंदर में, मतलब कि रूट में क्या किया है बदल दिए। तो क्या हो जाएगा साइन थीटा बराबर root under one minus cos square theta, sine theta बराबर one minus cos square theta और कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा root under one minus sine square theta.
अब कौन है, sec square theta minus tan square theta बराबर वन। कहती है sec square theta minus tan square theta बराबर वन। इसका भी हम लोगों लोगों ने class 10th में बहुत ज़्यादा उपयोग किया है और इलेवेंथ में भी हम लोगों ने उपयोग किया है। अब कहती है सेक स्क्वायर थीटा बराबर one mine one plus tan square theta. Sec square theta बराबर क्या होता है, one plus tan square theta, और टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, sec square theta minus one. यहाँ तक आप लोगों ने देखा। इसी को हम लोग क्या किए हैं, इसको स्क्वायर को उड़ा दिए हैं तो कथी हो गया, सेक थीटा बराबर है ना root under one plus tan square theta, और टेन थीटा बराबर क्या होता है, root under sec square theta plus minus one. ठीक है, तो अभी आप लोगों ने समझा कथी, ये class 10th में आप लोगों ने इन सारे फार्मूला को देखा होगा, और class इलेवेंथ वाला फार्मूला है जो ई वाला फार्मूला, एमे कथी करना है, एक बारी सटाना है, एक बारी हटाना है। कथी करना है, थोड़ा सा सटाना है, थोड़ा सा हटाना है। बात समझिएगा, इस फार्मूला को याद करने के लिए आप लोगों ने देखी कथी, माइनस है, प्लस है, ए है, बी है, साइन है, कॉस है, है ना। तो इसमें क्या करिए आप लोगों ने बहुत दिमाग लगाया, आप लोगों को ये चीज़ याद नहीं हुआ। तो याद करने के लिए एक चीज़ याद रखना है कथी कि sine cos cos sine, sine cos cos sine, cos cos sine sine. क्या याद रखना है, sine cos cos sine, cos cos sine sine. क्या करना है, याद रखना है कौन चीज, देखिए एक बार ध्यान दीजिए कथी कि sine cos cos sine, sine cos cos sine sine. क्या क्या याद करना है, sine sine, sine cos cos sine, sine cos cos sine, cos cos sine sine, cos cos sine sine. याद क्या करना है, एक बार आप लोग देख लीजिए कथी याद करना है, sine sine cos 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 sine, और बाद में क्या याद करना है फिर कॉस कॉस साइन साइन। क्या याद करना है, sine cos cos sine cos cos sine sine. क्या याद करना है, sine cos cos sine cos cos sine sine. इतना याद कर लेना है, इतना याद हो जाएगा तो बस ये चारों आपको याद हो जाएगा। कैसे याद हो जाएगा तो देखिएगा। अब चलिएगा हम इसको आप मिटा देंगे, आप इसको एक बार देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, हम दोबारा इसको नहीं देखेंगे। इसको हम लोग क्या करेंगे, मिटा देंगे। क्या करेंगे, मिटा देंगे। अब हमने क्या कहा था कि आपको एगो बात याद करने के लिए कहा था, कथी कि sine cos cos sine cos cos sine sine. हम लोग क्या करेंगे, sine Sine cos cos sine, sine cos cos sine, cos cos sine sine, cos cos sine sine. यहां तक ले आप लोगों ने देखा कथी क्या याद करना था, sine cos cos sine cos cos sine sine. यहां पर ले आप लोग को याद हो गया। यहां पर ले हम लोग कर किए। अब इसमें क्या है, दो गो चीज है, कथी है, एगो है ए और एगो है कथी बी, एगो है एगो है और एगो है ए और एगो कथी है बी है। हम लोग क्या करेंगे, आगे ए पीछे बी, आगे ए पीछे बी, आगे ए पीछे बी, तो आगे ए पीछे बी, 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 आगे ए पीछे बी। यहाँ पर हो गया। अब भी हो गया तैयार। अब क्या करना है, अब एक बात को एगो और याद रखना है, कथी याद करना है, साइन है सीधा चलो, साइन है सीधा चलो, कॉस है उल्टा चलो। क्या याद करना है, साइन है सीधा चलो, कॉस है उल्टा चलो। चलिए, तो साइन है तो सीधा चलो तो प्लस है ना, साइन है तो सीधा चलो तो माइनस, और कॉस है तो उल्टा चलो, प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस। याद हुआ भाई? देखिए क्या करना है आपको, एगो चीज याद कर लेना है, कथी, ये वाला चीज, sine cos cos sine cos cos sine sine, इतने ही बात याद रखना है, ठीक है। कथी, cos sine cos cos sine cos cos sine sine. अब क्या करना है, ए और बी दो को है तो याद कथी करना है, आगे ए पीछे बी, आगे ए पीछे बी, याद हो जाएगा, आगे ए पीछे बी। अब भी फिर एगो बी के बाद कथी याद करना है, कथी कथी, साइन है सीधा चलो, साइन है सीधा चलो, कॉस है उल्टा चलो, साइन है सीधा चलो, कॉस है उल्टा चलो, ठीक है। अब इसको या क्या कीजिएगा, इतना तक ले याद कर लीजिएगा, इससे क्या हो जाएगा आपको यह फॉर्मूला यहाँ तक ले क्लियर हो जाएगा। तो आज से class हम लोग यहीं तक रहने देते हैं और नेक्स्ट वीडियो हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट चीज़ पर चर्चा करेंगे। तो thank you so much, tata bye bye, good night, take care.